तो गुड आफ्टरनून एवरीवन। आज स्टार्ट करते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का लेक्चर नंबर वन, जिसमें हम लोग बेसिकली क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। पहले वो हम लोग परफॉर्मा एक तैयार कर लेते हैं कि किस सीक्वेंस हम लोग डील करेंगे, and then we start our today's lecture. ठीक है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी सबसे पहले आपको पढ़ना है straight line, but before straight line we are going to cover some basic concepts of coordinate geometry, and and basic में भी बहुत ही बेसिक से एक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे हम लोग, and then will discuss in two और three lecture we will discuss about straight line. ठीक है, तो हम लोग इस कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या क्या कवर करने वाले हैं सबसे पहले वो देख लेते हैं। सो, हम लोग को बेसिकली जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ना है वो दो टाइप का पढ़ना है। एक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री होगा टू डी ज्योमेट्री, जहां पे हम टू डायमेंशनल that means एक प्लेन की बात करेंगे। किसकी बात कर रहे होंगे? एक प्लेन का डिस्कशन कर रहे होंगे। ठीक है, and after that we will talk about three D geometry. Three D geometry आपको थ्री डी ज्योमेट्री भी पढ़नी है, and in this we will discuss about space. किसकी बात कर रहे होंगे? स्पेस की बात कर रहे होंगे। बट इन this lecture और in this session we will only discuss about two D plane. Okay, इसका मतलब आपको जो इलेवेंथ में पढ़ना है वो सिर्फ और सिर्फ इस इलेवेंथ में आपको इस टू डी ज्योमेट्री के बारे में पढ़ना है, पढ़ना है। और ये हम लोग थ्री डी ज्योमेट्री जो है क्लास ट्वेल्थ में डिस्कस करेंगे। ठीक है, और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है and most important topic for JEE point of view. JEE point of view से ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए लेक्चर होगा, क्योंकि ये थ्री डी ज्योमेट्री मैं आपको बता दूं इकलौता ऐसा चैप्टर है जो दो से तीन क्वेश्चन आपको जेईई मेन में देके जाएगा। ठीक है, और इससे तो तीन से चार आएंगे, तो ये काफी बड़ा चैप्टर हो जाता है अपने आप। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे भी हम लोग वो देखते हैं, लेकिन ये वाला दो से तीन क्वेश्चन यहां से देके जाता है, और टू डी ज्योमेट्री जो कि एक लंबा चैप्टर होगा यहां से भी तीन से चार, चार से पांच या चार तो मिनिमम यहां से चार क्वेश्चन आपको आने हैं। ठीक है, और ये एक ऐसा चैप्टर होगा जहां पर अगर आपका रिजल्ट याद है और थोड़ा सा आपने दिमाग का यूज किया तो आप बहुत आसानी से इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं। ठीक है, और ये भी कहा जाता है कि मतलब जिसका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अगर वीक है वो अपने आप को जेई के लिए बहुत अच्छा कैंडिडेट नहीं मान सकता है। ठीक है, सो आपका इस पे पकड़ होना चाहिए। इसका बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, हालांकि थ्री डी ज्योमेट्री आपको पढ़ना ही पड़ जाता है क्योंकि board of point of view से भी इंपॉर्टेंट होगा वो, बट ये वाला बेसिकली लोग छोड़ देते हैं कि इतने रिजल्ट्स मिलेंगे आपको ना, तो रिजल्ट्स का याद नहीं, मेमोराइजेशन नहीं चाहिए, उसमें आपको प्रैक्टिस चाहिए। जितना प्रैक्टिस करोगे आपको रिजल्ट बिल्कुल आपके मुंह पर हो जाएंगे। ठीक है, तो देखिए हम लोग इस टू डी ज्योमेट्री में क्या क्या पढ़ने वाले हैं।
टू डी ज्योमेट्री में हम लोग क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं, एक डिस्कशन उस पे देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट की, बेसिक कॉन्सेप्ट की। तो अभी आज के क्लास में इसी पर डिस्कशन होगा, हो सकता है तीन से चार लेक्चर इस बेसिक डिस्कशन में चला जाए। तो बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट के बाद हम लोग आएंगे स्ट्रेट लाइन पर, जहां से आपका टॉपिक बेसिकली स्टार्ट होगा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, स्ट्रेट लाइंस, ठीक है। और एनसीईआरटी में एक मिसिंग कॉन्सेप्ट है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को, जो भी हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, जो कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ना है, बट जेई में इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो हम लोग पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस भी डील करेंगे, राइट। उसके बाद हम लोग बात करेंगे, उसके बाद हम लोग बात करेंगे सर्कल की, सर्कल की, and then will talk about conic section. Conic section जो अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, because यहां पर तीन तरह के सेक्शन आपको पढ़ने होंगे, तीन तरह का सेक्शन आपको पढ़ना होगा। पहला सेक्शन होगा इसमें पैराबोला, एक्चुअली सर्कल भी इसी का है, लेकिन सर्कल को हम लोग सेपरेटली डील करेंगे। क्यों डील करेंगे वो भी वहां पे आपको बताएंगे, ठीक है, क्योंकि कोनिक सेक्शन का डेफिनेशन पहले मुझे बताना पड़ेगा। उस कोनिक सेक्शन के, कोनिक सेक्शन का ही एक पार्ट होता है सर्कल, बट इस सर्कल को सेपरेटली डील करेंगे। एनसीईआरटी में एक साथ ही डिस्कस किया, डिस्कस किया गया है, but we will deal it separately, ठीक है। यहां पर बेसिकली कोनिक सेक्शन में हम लोग जो पढ़ेंगे वो होगा parabola, parabola, ellipse, ellipse and hyperbola. और मैंने जिस जिस ऑर्डर में आपके ये चैप्टर लिखे हैं, हम लोग उसी ऑर्डर में ये चैप्टर पढ़ने वाले भी हैं, ठीक है। बिल्कुल यही सीक्वेंस होगा हमारे पढ़ने का भी जो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये एक परफॉर्मा तैयार कर लीजिए, सभी लोग नोटबुक के साथ बैठे हुए हैं तो इसको लिख लीजिए, ठीक है। और नोटबुक के साथ बैठना भी है। किसी को कोई डाउट है इसमें कि सर इसमें क्या क्या, जो भी किसी भी तरह का डाउट, ठीक है, वो पूछ सकते हो आप। हाँ, दो मंथ से ढाई मंथ लगने वाले हैं यहां से, बी प्रिपेयर फॉर that, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन हम लोग शाम में करेंगे, हम लोग हो सकता है ना कि एक क्या
सर इस चैप्टर में इस चैप्टर में दो महीना लगेगा।
ज्यादा लगेगा भाई, दो महीना तब लगेगा जब हम लोग शाम में भी हर वीक में दो दो डिस्कशन क्लास रखेंगे, ठीक है। क्योंकि इसमें क्वेश्चन ही बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, क्योंकि थ्योरी का मेमोराइजेशन कहिए या मतलब लर्निंग कहिए। ये तभी आएगा जब आप क्वेश्चन पे क्वेश्चन बनाओगे। सेम टाइप का भी क्वेश्चन आप बनाते रहिए ताकि फॉर्मूला आपके मतलब दिमाग में पूरी तरह से पकड़ बना ले, उसको आप निकालने भी चाहे तो ना निकल पाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो दो मंथ हम लोग ट्राई करेंगे कि दो ही मंथ लगे, ठीक है, ताकि बचे हुए कुछ समय हम लोग जो बचा हुआ टॉपिक है उसको दे पाए, ठीक है। लिख लिए सब लोग, आगे बढ़े हम लोग,
Yes sir.
Sir, wait for a moment.
ठीक है। अच्छा पल्लवी, इसके पहले ये आपने कौन कौन सा टॉपिक पढ़ लिया है? पल्लवी,
Yes sir.
आपने कौन कौन सा टॉपिक पढ़ लिया है मैथ्स में?
Sir linear equality, statistics और प्रोबेबिलिटी के अलावा सारा हो चुका है मेरा।
अच्छा, सारा खत्म है तुम्हारा?
जी।
ओके।
सर इसमें ग्राफ पढ़ना पड़ेगा, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला।
हाँ हाँ, ग्राफ भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। वो ऐसा नहीं होगा, ये यहाँ पर स्टैंडर्ड पैराबोला की बात की जाएगी, y square equals to four a x type वाला, ठीक है, बताएंगे अभी। इसमें ओरिजिन होगा और फिर शिफ्टिंग ऑफ पैराबोला टाइप का भी होगा, तो हम लोग शिफ्टिंग में और भी चीजें, जो जनरल पैराबोला होगा वो शिफ्टिंग ऑफ पैराबोला में पढ़ेंगे। मैथमेटिकल इंडक्शन तो हम लोग, मैथमेटिकल इंडक्शन तो एक क्लास में हो जाएगा भाई, उसमें क्या करना है, एक पॉइंट है बस वही बता देना है मुझे और काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं Cartesian coordinate system. Cartesian coordinate, Cartesian coordinate system की, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात करते हैं सबसे पहले। तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक्चुअली है क्या, पहले ये जान जाइए। किसी भी पॉइंट को लोकेट करने के लिए प्लेन में, प्लेन में लेट से मैंने क्या किया, ये जो बोर्ड का प्लेन देख रहे हो या एक नोटबुक आप कह सकते हो, उस तरह के प्लेन को इंडिकेट करने के लिए जिस सिस्टम का यूज करते हैं उसी को हम लोग बोलेंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, जहां पर सबसे पहले एक एक सेकंड दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस का यूज किया जाता है।
एंड उसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ओरिजिन की तरह ट्रीट किया जाता है, ठीक है। और ये एंडलेस प्लेन होता है, ये ऐसा प्लेन है जो एंडलेस है, मतलब आप ये लाइन को सिर्फ इतने में ही मत एज्यूम कीजिए, ये लाइन इनफाइनाइटली हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली क्या हुआ है, हुआ होगा, एक्सटेंड हुआ होगा, राइट। तो यहाँ पर इस हॉरिजॉन्टल लाइन को एक्स एक्सिस नाम दिया जाता है और इस वर्टिकल लाइन को वाई एक्सिस, ठीक है। और इस डायरेक्शन को एक्स, एक्स डैश बोलते हैं और इस डायरेक्शन को वाई डैश बोलते हैं, राइट। अब आपको ये पता होगा कि लेट से यहां पर कोई पॉइंट है, यहां पर कोई पॉइंट है, तो इस पॉइंट पर पहुंचने के मल्टीपल वेज हो सकते हैं, मल्टीपल वेज हो सकते हैं, और मल्टीपल वेज के अकॉर्डिंग मल्टीपल कोऑर्डिनेट सिस्टम भी आपके सामने रखा गया है, ठीक है। तो सबसे पहला हम लोग को जो यहां पर पढ़ना है वो दो सिस्टम पढ़ना है, एक पढ़ना है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम और दूसरा पढ़ना है पोलर सिस्टम। क्या पढ़ना है? कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम और दूसरा पोलर सिस्टम, ठीक है। और भी सिस्टम होते हैं, पेडल सिस्टम होते हैं, तो वो सब आपको हायर क्लासेस में डिस्कस करना है, ठीक है। पेडल सिस्टम वगैरह क्या होता है वो बोलना भी अभी सही नहीं होगा I think, ठीक है, आपके सामने। तो आपको बेसिकली जो कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ना है, मैं लिख देता हूं, आपको जो कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ना है, जो आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ना है, आपको जो कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ना है वो दो तरह का सिस्टम पढ़ना है, दो तरह का। एक सिस्टम को आप बोलोगे Cartesian coordinate system, Cartesian coordinate system, Cartesian coordinate system, और दूसरा आपने पढ़ना है polar system, polar system, polar system, ठीक है। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के सिस्टम में हम कोऑर्डिनेट्स को एक्स एंड वाई के फॉर्म में लिखते हैं, एक्स एंड वाई के ऑर्डर्ड पेयर में लिखते हैं, जो कि हमने आपको बताया था इसमें क्या बोलते हैं रिलेशन एंड फंक्शन में, कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन हमने किया था और बोला था कि वो ऑर्डर्ड पेयर होते हैं आर इंटू are के, that means R cross R, R square का स्पेस, इस स्पेस का नाम क्या होगा, आर स्क्वायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Are square. Are square क्यों? क्योंकि आर क्रॉस आर के डायमेंशन से मिलकर बनता है, ठीक है, आर स्क्वायर से। और पोलर सिस्टम में हम लोग आर कॉमा थीटा से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब ये आर कॉमा थीटा क्या होगा ये आपके लिए नया होगा, क्योंकि एक्स वाई सिस्टम तो आप क्लास एट नाइन से पढ़ते आ रहे हो, लेकिन ये आर कॉमा थीटा वाला जो होगा ये आपके लिए थोड़ा सा नया होगा, सो उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अब कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में किसी पॉइंट तक रीच होने के लिए मुझे ये फाइंड आउट करना होता है कि मैं इनिशिएट कहां से कर रहा हूं। That means from where we are going to measure our distance, ठीक है। That means इस पॉइंट पी को मुझे लोकेट करना है, तो मैं इस पॉइंट पी का डिस्टेंस या लोकेशन किस पॉइंट के रेस्पेक्ट में देखना चाहता हूं, ये मुझे सबसे पहले पता होना चाहिए। तो मैं जिस पॉइंट से देखना चाहूंगा उस पॉइंट को बोलते हैं ओरिजिन। क्या बोलेंगे आप? ओरिजिन। मैं इस ओरिजिन के रेस्पेक्ट में, इस ओरिजिन के रेस्पेक्ट में इस पॉइंट का लोकेशन देखना चाहता हूं। इस ओरिजिन के रेस्पेक्ट में मैं इस पॉइंट का लोकेशन देखना चाहता हूं, राइट। अब देखिए इस पॉइंट को रीच करने के क्या-क्या तरीके हैं इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में, इस कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में। तो कार्टेशियन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम आपको कहता है कि आपको जिस पॉइंट पर आपको जाना है उसमें पहले एक्स डिस्टेंस ट्रेवल कीजिए। क्या कीजिए? एक्स का डिस्टेंस ट्रेवल कीजिए। तो लेट से मुझे इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए मुझे एक्स में जो डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा वो पहले देखिए, वो पहले देखिए। मुझे क्या करना होगा, इस एक्स डायरेक्शन में इतना डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा। इस डिस्टेंस को मान लीजिए कि ये हमने एक्स बोला, ठीक है। और यहां पर अब आपने एक्स डिस्टेंस ट्रेवल किया तो आप यहां पर पहुंच चुके हैं, ठीक है, आप यहां पे पहुंच चुके हैं। अब आपको एक वर्टिकल डिस्टेंस जाना है। वर्टिकल डिस्टेंस कहां से कहां? एक्स एक्सिस से ऊपर का डिस्टेंस, एक्स एक्सिस से ऊपर का डिस्टेंस ट्रेवल करना है। और इस डिस्टेंस को आपने वाई माना है, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? एक्स कॉमा वाई। ये ऑर्डर्ड पेयर होता है। एक्स कॉमा वाई क्या है? एक्स कॉमा वाई जो होगा वो होता है ऑर्डर्ड पेयर। ऑर्डर्ड पेयर का मतलब कि आप इस ऑर्डर को अल्टर्ड नहीं कर सकते हैं, मतलब आप y को पहले नहीं लिख सकते हैं, इसका मीनिंग चेंज हो जाएगा, ठीक है। Y को पहले भी लिखेंगे तो भी वो x coordinate ही हो जाएगा। इसका मतलब कि जो फर्स्ट अल्फाबेट है यहां पर, किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में, किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में अगर आपको कोऑर्डिनेट्स लिखा हुआ है तो first alphabet always denotes the x coordinate and another alphabet, that means जो सेकंड अल्फाबेट होगा that will denote y coordinate, right. तो x coordinate क्या होगा सिंपली, तो मैं बोलूंगा कि distance from distance distance of point P, point P का जो डिस्टेंस होगा, point P from Y axis, from Y axis, Y axis से जो पॉइंट का डिस्टेंस होगा उसी को आप बोलते हो एक्स कोऑर्डिनेट। क्या बोलोगे आप? X coordinate. यहां पर आपने एक्स बोला है, इसका मतलब वो आपको हमेशा एक्स कोऑर्डिनेट देगा। वो हमेशा क्या देगा आपको? एक्स कोऑर्डिनेट देगा। आपने यहां पे एक्स कोऑर्डिनेट को, अ, एक्स ही नाम दिया है, एक्स कोऑर्डिनेट देगा, ठीक है। और जो वर्टिकल डिस्टेंस है, यानी कि distance, once again L order, क्या बोलना चाह रहे हो Ujjwal?
L L comma ordered pair जो है ना, एक बार फिर से मैं
एल कॉमा ऑर्डर पेयर का क्या हाँ वो हमने बोला है,
क्या लिखे
एल क्या है,
यहाँ लिखे हैं ना सर, x Y red
कहा x comma Y लिखा है, ये ऑर्डर, ये एल नहीं है रे, ये हमने एरो दिया है इसको,
ऑर्डर्ड पेयर
हाँ ऑर्डर्ड पेयर है सिर्फ। क्या है? Ordered pair. ऑर्डर्ड पेयर हम, हमने बताया है रिलेशन में ऑर्डर्ड पेयर का क्या मीनिंग होता है। पहला वाला डोमेन हो जाता था, दूसरा वाला को डोमेन का पार्ट होता था, ठीक है।
क्लियर है।
तो ये आर क्रॉस आर है, इसमें ऐसा नहीं होगा कि आप किसी को किसी में भी रख दोगे, यानी कि वाई को पहले नहीं कर सकते, अगर वाई को पहले करेंगे तो वो एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और दूसरा distance of the point, distance of the point, of the point P, P from, from x axis, x axis से जो डिस्टेंस होगा, from x axis, from x axis, ये आपको वाई देगा, और वाई यहां पर क्या होगा? वाई कोऑर्डिनेट होगा, वाई कोऑर्डिनेट होगा। इस बात को ध्यान रखिए। और मैं डिस्टेंस बोल रहा हूं तो ये ऐसा वैसा नहीं होगा, ये कैसा डिस्टेंस होगा? हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा। मैं किस तरह के डिस्टेंस की बात कर रहा हूं? परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। यहां तक सभी को क्लियर है क्या कि मैंने उस पॉइंट का, इस पॉइंट का मैंने एक्स एक्सिस के वाई एक्सिस के साथ परपेंडिकुलर डिस्टेंस लिया है। देखिए ये डिस्टेंस मैं जब ट्रेवल करूंगा, वेट, मुझे इस पॉइंट तक आने के लिए क्या करना पड़ा है, इस तरह से चलना पड़ा है। देखो मुझे इस पॉइंट से आन, इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस मैंने दिया वो ऐसा था, ऊपर या नीचे लिखे कहीं पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये वाला डिस्टेंस मेरा x हो जाएगा, ये इतना डिस्टेंस जो हुआ x हुआ, और ये जो वर्टिकल लाइन हुआ, वर्टिकल डिस्टेंस x axis के साथ, इस ब्लू वाले लाइन को मैंने दिखाया है, ये वाला y y coordinate हो जाएगा, ठीक है। और इस तरह से आपको इस पॉइंट का जो डिस्टेंस मिलेगा ओरिजिन से, ओरिजिन से वो ये मिलेगा ओपी, ठीक है, ओपी। इसी को आप बोलोगे, इसी को आप बोलोगे। अब आपको जो डिस्टेंस मिलने वाला है, डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ पॉइंट, अब पॉइंट का कोऑर्डिनेट मैं लिख पा रहा हूं x comma y from origin, कहां से, फ्रॉम ओरिजिन, ओरिजिन से ये क्या हो जाएगा आपको root under x square plus y square हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई होगा और पाइथागोरस थ्योरम से ये यहाँ पर बेस जो है x मिलेगा और परपेंडिकुलर जो है y मिलेगा, तो हाइपोटेनस जो होगा एपी, वही डिस्टेंस है आपका कहां से, ओरिजिन से पॉइंट पी एक्स वाई का distance, and that will be equals to root under x, x square plus y square. यहां तक सभी को क्लियर है क्या? बोलिए, आगे बढ़ा जाए, बोलिए भाई।
Yes sir.
किसी को कोई डाउट हो तो अनम्यूट करके पूछ सकते हैं, और नहीं डाउट हो तो ये पहला क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखा हुआ है। द लेंथ ऑफ, एक क्वेश्चन है कि the length of a line segment A B is 10 units. कह रहा है कि किसी एक लाइन सेगमेंट ए बी का जो 10 यूनिट्स का लेंथ है, if the coordinates of the one extremities are 2 comma minus 3 and, and the abscissa of other point, uh, of other extremities is 10, then the, then the sum of all possible values of the coordinate of another extremities is, अच्छा बैक करें, other extremities is, चलिए इसको कीजिए। अभी हम लोग कुछ और भी चीजें पढ़ने वाले हैं। Just distance formula I think आप लोग को याद होगा अभी, उसको भी आज हम लोग देखेंगे, लेकिन ये क्वेश्चन उस पर भी है। जल्दी से आंसर कीजिए तो।
देखिए यहाँ पर I think ये तो क्वेश्चन सबसे बनना चाहिए, ये क्लास टेंथ बेसिस का क्वेश्चन है। अभी मैंने क्या किया, लेट से उज्जवल का आंसर आ गया, और लोग आंसर कीजिए। अमन नहीं है क्या आज के क्लास में?
है सर,
है तो है तो बनाओ।
बना रहे हैं सर।
क्वेश्चन लिखने लगा होगा।
हाँ क्वेश्चन लिखना इज इंपॉर्टेंट, और नहीं तो सब लोग बाहर हो तो मोबाइल सबके पास रहेगा ना, तो बाहर वाले अपना देख सकते हो। इसका एब्सिसा, एब्सिसा का मतलब क्या होता है? अच्छा मैं यहाँ पे बता दूं, देखिए एक्स कोऑर्डिनेट को हम लोग एब्सिसा भी बोलते हैं।
एक्स एक्सिस।
एक्स कोऑर्डिनेट का दूसरा नाम क्या होगा? ये स्टैंडर्ड नेम है भाई, ये स्टैंडर्ड नेम है, ये जानना चाहिए। एक्स कोऑर्डिनेट का जो स्टैंडर्ड नाम होगा वो एब्सिसा होगा।
माइनस सिक्स ऑप्शन में है क्या सर?
हाँ,
वही आंसर हो जाएगा।
एक्स कोऑर्डिनेट का एक अलग नाम होगा एब्सिसा, और वाई कोऑर्डिनेट का जो दूसरा नाम होगा उसको बोलेंगे ऑर्डिनेट। क्या बोलोगे आप? ऑर्डिनेट। क्लियर है सभी को? तो एब्सिसा का मतलब होगा एक्स कोऑर्डिनेट और ऑर्डिनेट का मतलब होगा वाई कोऑर्डिनेट। यहां पर एब्सिसा दिया हुआ मतलब एक्स कोऑर्डिनेट दिया हुआ है टेन, उज्जवल पहला वाला बोल दिया है, और दूसरा वाला होगा, दूसरा वाला नहीं पता है तो मैं, मुझे वाई मान लेना चाहिए उसको। क्या मान लेना चाहिए? वाई मान लेना चाहिए, मैंने उसको वाई मान लिया।
हम ए बोले हैं थ्री,
क्या बोले हो?
Option A three.
Option A बोले हो। I think minus
sir D होगा, option D.
D he I think answer आना चाहिए,
यस सर, डी ही होगा।
डी ही होगा। चलो
हम भी डी बोले थे सर, सबसे पहले डी हम बोले।
हाँ, सबसे पहले अमन ही बोला है। तो यहाँ पर ए बी जो डिस्टेंस है, मैं डिस्टेंस फॉर्मूला अभी के लिए यूज कर लेता हूं, ठीक है।
बनाइए ना पहले।
ये टेन दिया हुआ है, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करूंगा तो मैं जानता हूं रूट अंडर ये क्या होता है, आज ही के क्लास में इसको प्रूव भी करेंगे हम लोग इसको। रूट अंडर एक्स वन माइनस या x two minus x one भी लिखते हैं, यहाँ पे ऑर्डर चेंज होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
जब बात करते हैं चेंज करेगा।
ये हो जाएगा कितना, टेन, दोनों तरफ स्क्वायर कर लेंगे और यहाँ पे रखते हैं two minus ten, two minus ten minus eight, eight का स्क्वायर हो गया ये, और प्लस यहाँ पे इसको मैं मान लेता हूँ y minus minus plus three, तो y प्लस थ्री का होल स्क्वायर।
y plus three का होल स्क्वायर इक्वल्स टू इधर टेन का स्क्वायर होगा, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये इधर आके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, चाहे इसी को इधर लेके आ जाओ तो आप बोलोगे चाहे इधर कर लो, y माइनस थ्री का जो होल स्क्वायर हो जाएगा ये आपको मिलेगा टेन का स्क्वायर एंड माइनस एट का स्क्वायर। टेन का स्क्वायर माइनस तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। थर्टी सिक्स को सिक्स का स्क्वायर लिखेंगे तो मैं इसको y माइनस थ्री का होल स्क्वायर माइनस सिक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो बोल सकता हूँ। ये होगा ना चौ-, चौसठ, थर्टी सिक्स, सिक्स का स्क्वायर। तो यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा ए, ए स्क्वायर माइनस तो A plus B Y minus three और प्लस सिक्स, और दूसरा
तो y माइनस थ्री, ये y प्लस थ्री था ना,
आ, कितना, अच्छा हाँ प्लस है ना, प्लस है, प्लस है, माइनस लिखते चल रहा हूँ।
डी आएगा, डी सम, हाँ माइनस छः ही आएगा उसमें।
और दूसरा क्या हो जाएगा, y plus three, y plus three और minus six equals to zero. तो कितना हो जाएगा यहाँ से, y plus nine into y minus three. ये तो मेरा उल्ट अलग अलग आ गया, टेन का स्क्वायर ये गलत हुआ है क्या मेरा, टू माइनस टेन,
सही है सर, सही है।
तो सही है।
तो y का तो दो वैल्यू आ गया, एक आ गया y का वैल्यू माइनस नाइन,
जोड़ करिएगा तो तो जोड़िएगा, वही तो बोल रहा है सम ऑफ ऑल द पॉसिबल वैल्यूज।
तो पॉजिटिव वाला लीजिएगा, पॉजिटिव।
अच्छा सिर्फ कोऑर्डिनेट नहीं पूछा है, हाँ तो ये थ्री, तो sum of all the values जो हो गया वो कितना हो जाएगा, minus six, Minus six.
minus six.
Great, सबका आंसर सही है। अभी आपने सीक्वेंस एंड सीरीज पढ़ा था, एक और ये वाला क्वेश्चन कीजिए कि the the vertices A and D of square A B C D lie on positive side of X and Y. इसका मैं फिगर आपको दिखा देता हूं क्योंकि इसमें फिगर दिया हुआ था, मैंने फिगर छोड़ दिया है, फिगर मैं आपको बना देता हूं। इसको।
ये फिगर था इसका, ये स्क्वायर है, ये A B C and D and D, इस तरह का एक स्क्वायर है। तो यहाँ पे कह रहा है कि the vertices A and D, A and D of a square ABCD lie on the positive X and Y axis. हालांकि आप बना भी सकते थे कि अगर किसी स्क्वायर के दो वर्टिसेस, दो वर्टिसेस कौन कौन सा, A and D lie on positive X and positive Y axis, positive X and positive Y axis, and the vert and the coordinates of C, and the coordinate of C is twelve comma seventeen, then find the vert, uh, vertex B. इस B के वर्टेक्स को आपने फाइंड आउट करना है। चलिए एक मिनट का टाइम आपको देते हैं, ट्राई कीजिए तो सभी लोग, सभी लोग इसको ट्राई कीजिए। इसमें ऑप्शन भी दिया हुआ था, मैंने ऑप्शन हटा लिया है। ऑप्शन से तुम लोग गेस करने में बहुत आगे हो, क्योंकि इसकी मैं प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग चाहता हूं आप लोग कैसे ट्राई कर रहे हो इसको। That is very much important. ये पूरा आपका ज्ञान खोल देगा इसका कोऑर्डिनेट का, कि कोऑर्डिनेट कैसे आप लोग लेते हो, ठीक है। इसलिए मैं चाहता था इसमें तुक्का ना लगे। लेट मी चेक कि कितने लोग करते हैं, और जल्दी से रिप्लाई कीजिए भाई। आयुष सिन्हा बैठे हो ना किताब कॉपी के साथ, पेन पेपर के साथ बैठे है ना?
यस सर।
ठीक, दिखा तो, वीडियो ऑन कर तो।
हाँ सर।
हाँ चल ठीक है, वेट। इसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, इसका कोऑर्डिनेट कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है twelve comma seventeen, twelve comma seventeen.
पल्लवी का आंसर आ गया, बहुत अच्छे हैं, ग्रेट। चलिए, तो जिससे बनना था वो बन जाता आपसे। तो देखिए मैं क्या करूंगा, इसी से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये लाइन जो है ये बताता है कि ये वाई एक्सिस के साथ वर्टिकल डिस्टेंस है, वाई एक्सिस के साथ वर्टिकल डिस्टेंस, यानी ये वाला वैल्यू कितना होगा। अगर मैं इस पॉइंट को कुछ नाम दे देता हूं, let's say this point is P, this point P, तो पीसी जो डिस्टेंस है वो कितना होगा पल्लवी बता सकते हो?
सेवेंटीन
हाँ,
ट्वेल्व.
सेवनटीन।
सर पीसी का ट्वेल्व।
12 होगा, क्योंकि ये एक्स कोऑर्डिनेट होगा। क्या हम, हमने अभी बताया है कि वाई एक्सिस के साथ जो वर्टिकल डिस्टेंस होगा, perpendicular distance, sorry, Y axis के साथ जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा that will always denote x coordinate. तो ये आपका एक्स कोऑर्डिनेट 12 के बराबर है पॉइंट सी का, और इस पॉइंट सी तक पहुंचने के लिए मुझे जो वर्टिकल डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा उसी को वाई एक्स, वाई कोऑर्डिनेट बोलते हैं। ये एक्चुअली देखिए वहां से कॉन्साइड नहीं करेगा, ये वाई है, वाई की वैल्यू 17 है। इसका मतलब मैं बोल सकता हूं कि यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है वो क्या है, 17 है। ये टोटल डिस्टेंस एक्स एक्सिस के साथ ये 17 है, ठीक है। मुझे इस पॉइंट तक पहुंचना है, पॉइंट बी तक। पॉइंट बी को पहुंचने के लिए मुझे पॉइंट बी का वाई कोऑर्डिनेट जो होगा, इस यहां तक पहुंचने के लिए लेट से मैं सबसे पहले यहां से यहां लाइन ड्रॉ करता हूं और फिर इसके बाद यहां से यहां का डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस अगर मुझे मिल जाएगा तो इस डिस्टेंस को मैं बोलूंगा कि ये एक्स कोऑर्डिनेट होगा और ये वर्टिकल डिस्टेंस क्या होगा, वाई कोऑर्डिनेट के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ पे तीन ट्रायंगल्स आपको जनरेट मैंने किए हैं, एक ये ट्रायंगल बना है, एक ये ट्रायंगल बना है और एक ये ट्रायंगल बना है, ठीक है। तीनों जो है राइट एंगल ट्रायंगल है और तीनों में ये हाइपोटेनस जो होगा वो सेम होगा। That means मैं अगर किसी एक एंगल को, एक एंगल को दिखा दूं कि अगर वो भी इक्वल है सब में, तो this, uh, this three triangles will be a congruent triangle, ठीक है, एक कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल का हिस्सा होगा। तो अगर मैं इस एंगल की बात करता हूं, ये एंगल को थीटा लेता हूं और चूंकि ये स्क्वायर है तो ये तो 90 डिग्री का एंगल बनाया ही होगा। इसको मैं बीच वाले को हटा देता हूं, इस बीच वाले को, आ, क्या करता हूं, हटा देता हूं, मैंने उधर साइड में ले लिया है इसको।
ठीक है, ये फिगर को खराब करता। यहाँ पर ये 90 डिग्री मुझे दिया हुआ है, ये तो 90 डिग्री होता है स्क्वायर में, 90 डिग्री लिख रहा हूँ, ठीक है, 90 डिग्री। तो ये वाला एंगल मुझे 90 डिग्री माइनस थीटा मिलेगा, 90 डिग्री माइनस थीटा। यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये वाला एंगल आपको 90 डिग्री माइनस थीटा ही मिलेगा, 90 डिग्री माइनस थीटा मिलेगा, ठीक है। अब ये वाला 90 माइनस थीटा हो गया, ये तो राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे बनेगा, तो this angle will be what, theta, ये थीटा हो गया। तो अगेन ये वाला 90 हो गया, तो ये 90 माइनस थीटा हो गया, ये क्या हो जाएगा 90 डिग्री माइनस थीटा, और ये वाला एंगल, एंगल सम प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करने के लिए भी क्या हो जाएगा थीटा। आप देख रहे हो ये थीटा है, ये भी थीटा है, ये 90 डिग्री है, ये भी, ये सॉरी ये 90 डिग्री माइनस थीटा है, यहाँ पे भी एक एंगल 90 डिग्री माइनस थीटा है और एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे भी बना है। तो अगर मैं इसी ट्रायंगल और इस ट्रायंगल का कंपैरिजन करूं तो दोनों क्या हो गए हैं, दोनों हो गए हैं कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल। किस, किस क्राइटेरिया से, किस क्राइटेरिया से कॉन्ग्रुएंट हो गए हैं? तो डबल ए एस से, R H S से नहीं होगा।
R H.
आर एच एस में एक साइड मुझे इक्वल चाहिए होता है, यहाँ पे दो एंगल और एक साइड मुझे कॉन्ग्रुएंट, मुझे इक्वल मिला है, तो ये क्या हो गया है, कॉन्ग्रुएंट हो गया है बाई डबल ए एस, यानी ए ए एस क्राइटेरिया से, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देखता हूं तो कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट सीपीसीटी इक्वल होना चाहिए, सीपीसीटी यूज करता हूं तो देखिए 90 डिग्री या थीटा के सामने वाला जो यहाँ पर वैल्यू है वो कितना होगा, वो मुझे देखना है, और ये मुझे 90 डिग्री माइनस थीटा के सामने वाला एंगल कौन सा है वो देखना है। और तो मुझे यहाँ पर 90 डिग्री माइनस थीटा के सामने वाला साइड कितना दिख रहा है, 12 दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे बोल सकता हूं, यहाँ बोल सकता हूं, और साथ ही साथ यहाँ ये वाला भी तो इक्वल है, तो इसको मैं अगर करता हूं यूज तो देखो यहाँ पे 90 डिग्री माइनस थीटा के सामने वाला जो साइड है इसका मैं ओडी नाम देता हूं, इस ओडी की जो वैल्यू होगी वो इस 90 डिग्री माइनस थीटा के बराबर होगी, तो ओडी का जो वैल्यू होगा वो 12 आ जाएगा। आप ये देख सकते हो यहाँ पे ओडी का वैल्यू 12 आ जाएगा, तो इस पीडी का वैल्यू कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे कि इस थीटा के सामने वाला साइड जो पीडी था वो इस थीटा के सामने वाले साइड y के बराबर है, and this y equals to 5 हो जाएगा। Y की वैल्यू क्या हो गया, 5 हो गया। और आप देख सकते हो यहाँ पर कि ये वाला 90 डिग्री माइनस थीटा के सामने का जो साइड है 12 है, तो ये वाला वैल्यू 12 आया है, इसका कुछ नाम रख दीजिए, क्यू नाम रख दीजिए, तो ए क्यू का वैल्यू 12 आ गया है और ऑब्वियसली ये ए ओ जो होगा वो 5 हो जाएगा। तो आपको जो एक्स डिस्टेंस जो टोटल मिलेगा वो 12 प्लस 5 17 हो जाएगा।
और ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है वाई ये फाइव हो जाएगा। क्लियर है क्या? तो 17,5 इसका क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेट हो जाएगा। दो लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किए हैं, एक पल्लवी का आंसर सबसे पहले आया है, फिर उज्जवल का आंसर आया है, एंड ग्रेट, बहुत अच्छे। तो इसी तरह का तिकड़म अपनाना होता है इस तरह के क्वेश्चन में, ठीक है। आगे बढ़े, किसी को डाउट हो क्वेश्चन में तो पूछ सकता है, अदरवाइज हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक। किसी को कुछ पूछना है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि a particle begins at the origin. कह रहा है कि कोई एक पार्टिकल है जो इस ओरिजिन से क्या करता है, इस ओरिजिन से स्टार्ट करता है, इस ओरिजिन से स्टार्ट करता है at the origin and move successive, uh, successively in the following manners as shown, one unit to the right. एक यूनिट पहले राइट में जाता है, to the right, one by one by two unit up, फिर हाफ यूनिट ऊपर जाता है, फिर one by four unit right जाता है, फिर one by eight unit down जाता है, one by sixteen unit to the right etcetera. The length of the each move is half of the previous move. कह रहा है कि आगे यानी कि जो हर एक मूव जो है अपने पहले वाले का क्या है, हाफ हो जाता है। And movement continues in the zigzag manner, और ये मूवमेंट जो है जिगजैग मैनर में कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, चलते जा रहा है, एंड मैनर इनफाइनाइटली, और ये इनफाइनाइट तक चलते जा रहा है। The coordinates of the point P to which the zigzag converges is, ठीक है, कह रहे कि इस तरह से पॉइंट पी जो होगा किस कोऑर्डिनेट पे जाके कन्वर्ज करेगा ये आपने बताना है, ठीक है। तो कैसे कन्वर्ज का मतलब होता है कि एकदम डायरेक्ट वहां नहीं, लेकिन वहां जाता हुआ दिखेगा।
कन्वर्ज का मतलब क्या है?
वहां पे लिमिट में हम लोग कन्वर्जेंट पॉइंट ही निकालते हैं, कन्वर्जेंट पॉइंट ही निकालते हैं। तो एक तरह से लिमिटिंग वैल्यू निकालनी है आपको, मतलब एग्जैक्ट उस पॉइंट पर जाता, क्योंकि इनफाइनाइट इनफाइनाइट टाइम्स जा रहा है ना, इनफाइनाइट टाइम्स मूव कर रहा है, तो ये प्रोसेस ही इनफाइनाइट है, तो डिफाइंड वैल्यू नहीं आएगी यहाँ पर। तो आपको फाइनली दिखेगा कि पी जाता हुआ कहां पर, कहां पर अप्रोच करता हुआ दिखेगा, आपको वो वाला पॉइंट निकालना है। एग्जैक्ट उस पॉइंट पर जाएगा कि नहीं जाएगा ये मुझे नहीं पता है, बट वहां जाता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो पहले आपने एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है फिर वाई कोऑर्डिनेट निकालना है।
ट्राई कर पा रहे हो सब लोग?
Yes sir.
ग्रेट। और कौन कौन लोग हैं भाई? अंकित, आयुष राज, आयुष सिन्हा, श्वेता, विनय। आज तुम आंसर नहीं दे रहे हो विनय, क्या बात है?
आ गया आंसर सर.
आ गया? ग्रेट।
Yes sir.
कितना, ये कौन सा है? ऑप्शन भी मैंने दे रखा है।
ऑप्शन मैसेज कर दिए।
ग्रेट, लेट्स सी। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए एक्स कोऑर्डिनेट की अगर मैं बात करूँगा, एक्स कोऑर्डिनेट, तो क्या क्या हो रहा है वो मुझे समझना चाहिए। एक्स कोऑर्डिनेट के लिए सबसे पहले मुझे क्या देखना चाहिए कि किस प्रोसेस के साथ आगे बढ़ रहा है। तो एक्स कोऑर्डिनेट जितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा सब डिस्टेंस का सम होगा। पहले ये वन यूनिट बढ़ा है, फिर उसका आधा यूनिट बढ़ेगा तो फिर हाफ यूनिट आगे गया होगा तो हाफ फिर मुझे ऐड करना होगा, फिर उसका आधा वन बाई फोर्थ फिर आगे गया है तो वन बाई फोर फिर आगे जाएगा, उसको भी लेना होगा वन बाई फोर। फिर नेक्स्ट वाला स्टेप अपने पहले वाले स्टेप का हाफ होगा और ये प्रोसेस इनफाइनाइटली मूव करते जाएगा। इनफाइनाइटली क्या होते जाएगा, मूव करते जाएगा। तो इसका मतलब कि ये एक्स कोऑर्डिनेट अपने आप में एक एपी का फॉर्मेशन कर रहा है, सॉरी एक जीपी का फॉर्मेशन कर रहा है, and this GP will be infinite sum of a GP. तो आर मुझे वन, एक से कम मिलना चाहिए था और ऑफ कोर्स एक से कम तो मिल रहा है, वही एक से कम आर की वैल्यू यहाँ पर हाफ हो रही है। तो मैं बोल सकता हूँ कि इसकी जो वैल्यू होगी वो a upon one minus R होता है। ए का वैल्यू हो गया वन, वन अपॉन वन, अच्छा अच्छा वेट वेट, नहीं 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 मैंने सीक्वेंस गलत लिया, वन बाई फोर जा रहा है ना, एक वेट वेट, ओहो
आर वन बाय फोर आएगा सर।
हाँ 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 मैंने वन हाफ मान के वैसा ही ले लिया, वाई वाला लिखा गया मुझे। ये वन, दूसरा वन बाई फोर जा रहा है, फिर वन बाई एट जा रहा है, यानी हर नेक्स्ट टर्म अपने पहले टर्म का हाफ है।
यहाँ पर नहीं, यहाँ पे वन बाई सिक्सटीन। अच्छा वाई वाला हाफ गया है ना, ऊपर वाला हाफ जा रहा है, वाई वाला लिखा जा रहा है मुझसे तो वन बाई सिक्सटीन। उसके बाद क्या आ जाएगा, वन बाई थर्टी टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, one by one by thirty two, thirty four, thirty, sixty four आ जाएगा, वन बाई सिक्सटी फोर, इस तरह से। और ये प्रोसेस इनफाइनाइट मूव करते जाएगा, इनफाइनाइट। यहाँ पे आर की वैल्यू वन बाई फोर होगी, कितनी होगी, वन बाई फोर। तो यहाँ से मैं बोलूंगा ए, ए का वैल्यू है one, A upon one minus R, R का वैल्यू है वन बाई फोर। तो यहाँ से अगर ये थ्री बाई फोर नीचे आया, रिवर्स करेंगे तो या रेसिप्रोकल करेंगे तो फोर बाई थ्री। तो x coordinate four by three आना चाहिए। And what about y coordinate, तो वाई किस तरह से मूव कर रहा है मुझे वो देखना चाहिए। वाई पहले वन बाई टू ऊपर गया है, वन बाई टू ऊपर गया है और वन बाई फोर नीचे आ रहा है, one by one by four नीचे आएगा तो माइनस वन बाई फोर, फिर प्लस वन बाई एट ऊपर जाएगा, फिर minus one by four, one by sixteen नीचे आएगा। ये प्लस माइनस क्यों हुआ? क्योंकि ऊपर जा रहा है तो ऊपर वाला डायरेक्शन पॉजिटिव होता है और नीचे जब आना होगा तो निगेटिव होता है, ठीक है। यहां से मैं बोलूंगा कि जब ऊपर जा रहा था तो वन बाई टू से जा रहा था, लेकिन उसका आधा फिर नीचे आया होगा तो आधा के लिए वन बाई फोर हो गया और नीचे आने के लिए माइनस हो गया, माइनस हो गया तो दिस विल बी माइनस। फिर ऊपर जा रहा होगा उसका आधा, वन बाई फोर का आधा क्या होगा, वन बाई एट, ऊपर जाने के लिए फिर प्लस और फिर नीचे आ रहा था तो माइनस वन बाई सिक्सटीन। और इस तरह से ये भी प्रोसेस कंटिन्यू चलते जाएगा। इसमें आर कितना होगा भाई बताइए तो, कितने लोग बता सकते हैं? What should be the value of r here, बताइए।
Minus one by two.
Minus one by two, बहुत ही शानदार। तो this will be a upon one minus r, y का वैल्यू हो जाएगा, तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, y इक्वल्स टू ए, ए का वैल्यू है one, one minus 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 plus हो जाएगा वन बाई आर. तो ये थ्री, थ्री बाई टू नीचे हुआ, रेसिप्रोकल लेंगे तो टू बाई थ्री। तो कौन सा ऑप्शन होना चाहिए? तो मुझे कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई जो मुझे मिला है ये मिला है फोर कॉमा थ्री एंड दूसरा two comma three. Four comma three ही पहले था ना, three comma four, four comma three, four comma three, two by three. तो option number A is here correct, option A is correct. Pallavi B कैसे आ गया आपका? सबको समझ में आया क्या ये? तो अभी सीक्वेंस एंड सीरीज पढ़े थे हम लोग और उसका यहाँ पे एप्लीकेशन दे गया।
ठीक है, किसी को कोई डाउट भाई? डाउट हो तो बताइए, अदरवाइज हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन लिया है या किसी को कोई डाउट है?
No sir.
Great. Next में बात करते हैं पोलर सिस्टम की। किसकी बात कर लेते हैं? Polar system. Polar system, polar system में बेसिकली हम लोग क्या बात करेंगे कि पोलर सिस्टम में ये कोऑर्डिनेट लिखने का दूसरा वे है आपके लिए, ठीक है। Another way of, another way, another way, another way to locate a point, to locate, to locate a point, point. इसमें बेसिकली हम लोग करते क्या है, हम लोग एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाते हैं, एक टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस लिखते हैं, टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस लिख, अ, हम लोग ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन बोलते हैं, या इसको इनिशियल लाइन बोलते हैं। क्या बोलेंगे इसको? इसको इनिशियल लाइन बोलेंगे। अब यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक्स एंड वाई एक्सिस नहीं रहा, now this will be initial line, और ये ऊपर वाला जो है परपेंडिकुलर टू इनिशियल लाइन हो जाएगा। कुछ लोग इनिशियल रे भी बोलते हैं, इनिशियल लाइन, तो किसी किसी बुक में इनिशियल लाइन और इनिशियल रे दोनों टर्म यूज किया जाता है, तो हम यहाँ पे इनिशियल लाइन लिखेंगे। ये क्या होगा? इनिशियल लाइन होगा, and perpendicular to initial line ये वाला होगा। इसमें अगर कोई पॉइंट यहां पर लोकेट हो रहा है, कोई यहां पर कोई पॉइंट पी है, तो इस पॉइंट पी को क्या किया जाता है, सीधे ओरिजिन से जोड़ देते हैं। क्या किया जाता है, सीधे ओरिजिन से जोड़ देते हैं कि ओरिजिन से ये कितने डिस्टेंस पर है, ओरिजिन से सीधे जोड़ दिया, ठीक है, ओरिजिन से सीधे जोड़ दिया, और ओरिजिन से जोड़ने के बाद इस डिस्टेंस को आर नाम दे देते हैं। क्या नाम दे देते हैं? आर नाम देते हैं। और इस पोजीशन को लिखने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे कि आर डिस्टेंस पे कहां से, ओरिजिन से, तो आर डिस्टेंस, और ये इनिशियल लाइन से कितने डिग्री का एंगल बनाता है ये दिया जाता है। तो दूसरा इसमें कोऑर्डिनेट क्या होगा, how much angle will it form with it, uh, with its initial line, and let say this will be theta. तो इस कोऑर्डिनेट का नाम हो जाएगा r comma theta, and this coordinate is our polar coordinate system.
तो पॉइंट P का जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो r comma theta हो जाएगा। तो अगर पॉइंट P का कोऑर्डिनेट लिखा हुआ है किसी पॉइंट P का, तो आपने समझना चाहिए कि किसी पॉइंट P का कोऑर्डिनेट लिखा है r comma theta, तो इसका मतलब हो गया कि r is the distance of that point from origin and theta is the angle made with initial line, and this initial line may be treated as, uh, as an x axis. ठीक है, इस इनिशियल लाइन को मैं एक्स एक्सिस की तरह भी ट्रीट कर सकता हूं, क्योंकि मैंने देखा था कोऑर्डिनेट सिस्टम में मैं दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइन ले रहा हूं, तो कोई भी एक लाइन होगा और उसके परपेंडिकुलर लाइन अगर मैं ड्रॉ कर दूंगा तो परपेंडिकुलर वाला वाई एक्सिस की तरह ट्रीट करने लगेंगे और जो बेस वाला लाइन होगा वो एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस की तरह ट्रीट होने लगेगा। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत इस कोऑर्डिनेट में? बोलिए भाई।
इसमें तो दिक्कत सर, इसमें तो दिक्कत नहीं है, लेकिन पिछले क्वेश्चन का आंसर गलत आया है।
हाँ हाँ हाँ, क्या बोलो? इसका
हाँ सर, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा।
एल बी करेक्ट होगा। wait Wait, हमने वाई वाले में भी गलती किया है क्या?
Yes sir.
One by two, one by
One by two, one by eight होना चाहिए था, वन बाई फोर लिए हैं, minus one by eight,
O O one by eight down. Wait wait wait, sequence ही गलत बन गया। नहीं, यानी दोनों में हम one by two up, one by two up, one by eight down, minus one by eight, minus one by eight, one by eight down, and फिर वैसे ही मिलेगा
one by thirty two.
One by thirty two, ये अप जाएगा तो minus one by sixty four down and plus and so. अच्छा ये बनेगा ना, ये बनेगा वन बाई फोर में किसका? अच्छा ये कंफ्यूजन यहाँ से ना देख देख के इसको लैंग्वेज पढ़ के बनाओगे तो सही है। यानी कि इसमें इसका ये आर की value minus one by four हो जाएगा, नहीं आर का वैल्यू यहाँ पे माइनस वन बाई फोर होगा, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन बाई फोर, ये हो जाएगा माइनस वन बाई फोर।
और पहला है वन बाई टू है, पहला कितना है वन बाई टू, तो यहाँ पर ए की वैल्यू वन बाई टू है, ए की वैल्यू कितनी होगी वन बाई टू, तो ये हो जाएगा one by two upon five by four, यानी कि टू बाई फाइव आ जाएगा। पल्लवी का यानी सही था, बोल क्यों नहीं रही थे पल्लवी फिर?
सर हमको लगा शायद मिस्टेक हो गया होगा।
नहीं तो देखना चाहिए था ना, सीक्वेंस सीक्वेंस बनाते समय तो बो, बोलना चाहिए था। ठीक है, ग्रेट, बी ही ऑप्शन होगा भाई, बी सही है, बी सही है, मैंने सीक्वेंस गलत बना लिया था। ठीक है, चलिए, हाँ, तो यहाँ पर इस तरह से, अब यहाँ पे कन्वर्जन कि भाई मैं पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम को कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के साथ किस तरह से रिलेशन स्टैब्लिश करूं, ये वाला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वो रिलेशन बनाना काफी इजी है, हम लोग इस तरह का, इस तरह का कॉन्सेप्ट किए भी हैं, अभी कुछ मैं करूंगा तो आप देख भी सकते हो। देखिएगा हम लोग यहाँ पे ट्रिगो में पढ़े हुए हैं ये रिलेशन, तो देखिएगा, तो मैं लिख देता हूं conversion of, conversion of, of Cartesian, Cartesian and, and polar system, inter conversion भी आप लिख सकते थे, ठीक है, एंड पोलर सिस्टम, एक दूसरे में कन्वर्जन के लिए कौन सा तरीका यूज करेंगे वो देख लीजिए। तो बहुत आसान है, इस टाइप का डिस्कशन हम लोग किए हुए हैं। देखिए यहाँ पर लेट से यहाँ पर इसी हॉरिजॉन्टल लाइन को आप क्या बोलोगे कि ये horizontal line and vertical line draw करोगे एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट के लिए। यहां से यहां का जो डिस्टेंस होगा ये वाला हो जाएगा एक्स कोऑर्डिनेट, और यहां से यहां का जो डिस्टेंस होगा ये हो जाएगा वाई कोऑर्डिनेट। ये हो गया x and this will be y. और आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इस पॉइंट पी का इसका नाम ए दे, ए दे देते हो, ठीक है। तो आप कहोगे in, in right triangle, right triangle O A P, O A P, आप देखोगे कि कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती है, cos theta B by H होता है, यानी कि बी की वैल्यू क्या यहाँ पे कितना होगा एक्स, और एच की वैल्यू are है, ठीक है, यानी हाइपोटेनस are है। तो आप बोलोगे कि एक्स का जो वैल्यू आया है वो आर कॉस थीटा आ जाएगा, क्या आ जाएगा x का वैल्यू r cos theta. उसी तरह साइन थीटा अप्लाई करेंगे तो y अपॉन r हो जाएगा, तो आपको साइन थीटा यहां से मिलना चाहिए, sine theta is equal to y upon r, y upon r। तो this implies यहां पर y की जो वैल्यू मिला वो r cos theta मिला, r sin theta मिला, r sin theta. इसका मतलब कि x comma y coordinate को आप लिख सकते हो कि r cos theta comma r sin theta के बराबर होगा, ठीक है। ये तो बात रहा कि आपको अगर x ये एक्स वाई को आपको बदलना है, मतलब पोलर से अगर कार्टेशियन में आना है तो r cos theta और r sin theta ले लेंगे तो आप आ जाओगे। अगर आपको कार्टेशियन दिया है तो पोलर में कैसे जाना है वो देख लीजिए, ठीक है। तो अगर आपको एक्स वाई गिवन है, यहाँ पे r और थीटा गिवन है तो आप एक्स वाई निकाल लिए। अगर आपको x and y given है तो r and theta आप कैसे निकालेंगे वो भी देख लीजिए। तो x की वैल्यू आपको आया है r cos theta और y की वैल्यू आया है r sin theta, r sin theta. दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दीजिए। This will be equation one and this will be equation two. Squaring adding on squaring on squaring and adding and adding adding we get we get. हम क्या बोल सकते हैं कि x square plus y square की जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगा, r square cos square theta plus r square sine square theta. R square common निकल जाएगा, आप बोलोगे कि आपको मिलेगा cos square theta plus sine square theta plus sine square theta. Cos square theta plus sine square theta तो वन हो जाएगा, तो this will be r square, r square and this will be x square plus y square. तो आप कह सकते हो कि देयरफॉर y की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगा root under x square plus y square. ध्यान दीजिए मैंने यहाँ पे प्लस और माइनस नहीं लिखा क्योंकि मुझे पता है कि ये r जो होगा एक तरह का लेंथ होता है, पॉइंट P का, पॉइंट P का ओरिजिन से जो लेंथ था वो क्या था, r था, ठीक है। तो वो लेंथ होगा, तो मैंने उसका निगेटिव क्या किया है, अवॉइड किया है। तो r का वैल्यू यानी x और y दिया हुआ है, दोनों का स्क्वायर करके सम कर लीजिए और फिर उसका स्क्वायर रूट ले लीजिए तो will get r, ठीक है। और आपने क्या करना है, दूसरे को पहले से डिवाइड कर दीजिए, on dividing two by one, on dividing on dividing equation two two by one, क्या मिलेगा आपको? We get are से आर कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा आपको? इस साइड मिलेगा टेन थीटा, लिख लीजिए एक बार तो आपको दिक्कत होगा तो। ऊपर आपने क्या मिल जाना है, ऊपर मिलना है आपने r sine theta, r sine theta upon r cos theta and this will be equals to क्या हो जाएगा y अपॉन एक्स। तो आर से आर कैंसिल हो गया, ये tan थीटा इक्वल्स टू आप बोल सकते हो tan theta equals to y by x. तो आपको थीटा अगर निकालना है तो दोनों तरफ tan इनवर्स ले लेते हैं, तो थीटा जो होगा वो tan inverse y by x हो जाता है, tan inverse y by x। तो ये कन्वर्जन रहा आपके लिए, ठीक है, कि अगर आपको पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम दिया हुआ है तो पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम दिया होगा तो वहां पे आर दिया होगा और थीटा दिया होगा, ठीक है, आर और थीटा। लेट से मुझे पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम दिया हुआ है ये, let let the polar let the polar coordinate coordinate of a point of a point B B 5 comma 30 degree, then find its Cartesian coordinate system, then find its corresponding,
thirty degree है सर।
हाँ 30 डिग्री है, थीटा डिग्री में ही रहेगा ना, then find its corresponding, uh, find its uh, Cartesian system लिख देते हैं, find its Cartesian coordinate system, find its Cartesian coordinates, ठीक है, तब इसका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आपने फाइंड आउट करना है, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि ये पॉइंट जो है फाइव यूनिट का लेंथ रखेगा ओरिजिन से और थर्टी डिग्री का एंगल बनाएगा इनिशियल लाइन से, ठीक है।
आ गया सर।
ग्रेट, बहुत अच्छे। तो देखिए इसका मतलब हो गया, मैं फिगर वाइज थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। इसका मतलब हो गया कि let's say any point P, अच्छा मैंने क्वाड्रेंट का साइन वगैरह ये सब स्किप किया है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है ना? Let's say this point is P and P कितना है, फाइव कॉमा थर्टी डिग्री। इसका मतलब ये हो गया कि ये पॉइंट एक्स एक्सिस के साथ, अब यहाँ पे मैं एक्स एक्सिस बोल सकता हूँ हॉरिजॉन्टल को, क्योंकि मुझे कॉरेस्पॉन्डिंग कोऑर्डिनेट सिस्टम भी चाहिए। ये ओरिजिन है, ये क्या है, थर्टी डिग्री का एंगल बनाया हुआ है और यहाँ पर पांच यूनिट का लेंथ है। जब मैं यहाँ पे वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ एक, तो ये इसके corresponding X and Y coordinate system हो गया इस तरह का, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर कि x की जो वैल्यू होगी, x की वैल्यू जो होगी वो क्या होता था, r cos theta होता था, r cos theta. तो ये क्या हो जाएगा, r की वैल्यू तो फाइव है, cos theta की वैल्यू cos थर्टी डिग्री होगा। cos थर्टी डिग्री तो आपको पता ही होगा कितना होता है cos थर्टी डिग्री। हम्म, तो x coordinate five root five root three by two और y जो होगा, y वो r sin theta होता है, r sin theta, r sin theta. तो r की वैल्यू मैं कितना ले सकता हूं, r की तो वैल्यू मैंने ले लिया फाइव और sin theta sin thirty degree हो जाएगा, sin of thirty degree. Sin thirty degree की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू, तो फाइव बाई टू हो गया। तो इस तरह से अगर मैं इसका, अगर मैं इसका कोऑर्डिनेट लिखूं तो कोऑर्डिनेट आपको क्या मिलना चाहिए, कोऑर्डिनेट मिलना चाहिए five root three by two comma five by two. Clear है क्या? यानी इस पॉइंट पी का जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है वो five root three by two comma five by two मिलेगा, ठीक है। अब मैं ले लेता हूं डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। क्या होगा, distance, distance between two points, दो पॉइंट्स के बीच डिस्टेंस मैं निकालना चाहता हूं, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। तो देखिए कैसे करेंगे हम लोग।
लेट से यहाँ पर मेरे पास कोई पॉइंट P है, पॉइंट P है, चाहे A रख लेते हैं, A रख लेते हैं, और यहाँ पर कोई पॉइंट B है। इस पॉइंट P का जो कोऑर्डिनेट है वो x1 comma y1 है, और इस पॉइंट P का, इस B का जो कोऑर्डिनेट है वो x2 comma y2 है। x2 comma क्या है, y2। और मैं इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो निकालना चाहता हूं। मैं क्या निकालना चाहता हूं कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो फाइंड आउट करना चाहता हूं। ये ब्लू वाले लाइन का लाइन सेगमेंट मैं फाइंड आउट करना चाहता हूं। तो देखिए क्या होगा, मुझे क्या दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, मैं काफी डिटेल में नहीं लिखूंगा। ए क्या है, x one comma y one है। बी क्या है, बी है x two comma y two, ठीक है। तो यहां पर distance between A and B, distance between A and A and B is D of A B नाम देते हैं इसको। क्या बोलते हैं, डी ऑफ ए बी लिखा है, इसका मतलब distance between A and B, या इसको कुछ लोग मॉड ए बी भी बोल सकते हैं। मॉड ए बी का मतलब magnitude of A and B, A and B के बीच का मैग्नीट्यूड निकालना है, और इसको सिंपली आप डी से भी डिनोट कर सकते हो, डी से भी डिनोट कर सकते हो। तो इसकी वैल्यू हम लोग देखिए, यहाँ पर मैं थोड़ा सा ज्योमेट्री का जस्ट यूज कर लेता हूं और बहुत आसानी से इसका वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूं। लेट से ये वाला डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ये वाला डिस्टेंस y1 हो जाएगा, ये वाला वर्टिकल डिस्टेंस y2 हो जाएगा, ठीक है। और यहां से यहां का जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो जाएगा ये हो जाएगा x1, और यहां से यहां का जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा x2। ये क्या हो जाएगा x1, ये हो जाएगा x2। तो अगर मैं सिर्फ इस डिस्टेंस की बात करता हूं, अगर मैं इस डिस्टेंस की बात करता हूं, इस डिस्टेंस की बात करता हूं, तो ये x2 minus x one हो जाएगा, x2 minus x one. और यही x2 minus x one नहीं होगा, अगर मैं यहां से यहां इस हॉरिजॉन्टल लाइन से एक ट्रायंगल कंप्लीट करूं तो ये भी क्या हो जाएगा, x2 minus x one हो जाएगा, x2 minus x one. ये क्या हो जाएगा, ये वर्टिकल हाइट y1 है, तो ये यहां से यहां का जो वर्टिकल हाइट है वो भी आपको y1 मिल जाएगा। और ये जानते ही हैं आप कि यहां से यहां का जो वर्टिकल हाइट है, यहां से यहां का, ये आपने क्या दिया हुआ है, ये y2 है, ये क्या है आपका y2।
Y two. तो ये जो हाइट मिला यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ये क्या हो जाएगा, y two minus y one हो जाएगा। तो अगर मुझे इस डिस्टेंस d को फाइंड आउट करना है तो मैं बोल सकता हूं कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो बेस और परपेंडिकुलर, इसका नाम P रख देते हैं, let's say this point is P। तो बोल सकता हूं in right angle triangle, in, in right triangle, right triangle A P B, A P B, distance between A and B D जो होगा ये हाइपोटेनस होगा, तो डी का स्क्वायर जो होगा या हाइपोटेनस डी जो होता है वो square root of base square upon base square plus perpendicular square हो जाएगा। बेस का square x two minus x one का होल स्क्वायर हो जाएगा एंड परपेंडिकुलर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, y two minus y one. तो ये डायरेक्टली डिस्टेंस फॉर्मूला आपको मिल जाता है। क्लियर है क्या सभी को? क्लियर है ना?
Yes sir.
अब ये बात मैं पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए जानना चाहता हूं। In polar coordinate system, in polar coordinate, in polar coordinate system, polar coordinate system में मैं चाहता हूं कि दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस फाइंड आउट करूं, वो कैसे निकलेगा? And this is pretty much important, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा और इसको बहुत जगह हम लोग यूटिलाइज भी करेंगे, ठीक है, बहुत जगह ज्योमेट्री में यूटिलाइज भी होता है, तो ये थोड़ा सा देखने वाली बात होगी। तो लेट से मुझे एक, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाना चाहिए, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम हमने बना लिया, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लिया, ठीक है। लेट से मेरे पास कोई कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लिया, तो ये मान लेते हैं कि एक्स एंड वाई जो भी हो, इनिशियल लाइन और vertical. Let's say here is any point A and here is any point B, ठीक है। तो ये ए है, ये बी है, ये ए है और ये बी है। तो इस ए का coordinate R one comma theta one बोल सकते हो क्या आप, R one comma theta one, और यहां पे ये coordinate R two comma theta two है। तो अगर ये R one comma theta one है तो you can say कि इसका ओरिजिन से जो डिस्टेंस होगा और एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल होगा वो होगा, ये आर वन डिस्टेंस हो गया और ये थीटा वन एंगल हो गया। Am I right everyone?
ये क्या हो जाएगा? थीटा वन।
बाय।
किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। और दूसरा, इसी ओरिजिन से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो मुझे क्या मिल गया है, ये डिस्टेंस are to हो गया गाइस, ये क्या हो गया are to. और ये पूरा का पूरा जो अब एंगल मिला है, this angle will be theta two. Angle क्या हो जाएगा, आ, इसको कैसे लिखा है, वेट, इसको ऐसे, ये जो एंगल होगा ये हो जाएगा थीटा टू, ये क्या हो जाएगा थीटा टू, थीटा, यानी कि एक्स एक्सिस के साथ जो पूरा अब एंगल बना है वो थीटा टू हो गया। मुझे इन दोनों के बीच डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, that means we need to find out this distance, we need to find out this distance which is coloured by this red line. Red line का जो डिस्टेंस है डी, अब मुझे वो कैलकुलेट करना है। तो let's say this one is D, और यही डी का वैल्यू मुझे फाइंड आउट करना है। अब मुझे कोई ये बताएगा कि इस ट्रायंगल, ये ओ है, इस ट्रायंगल में ये वाला एंगल जो होगा वो कितना होगा, इस ट्रायंगल में ये वाला एंगल कितना होगा, कौन बताएगा?
Theta two minus theta one.
बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से हटा के नीचे कर लेता हूँ। ये क्या हो जाएगा मेरा आर वन है, ये मुझे theta two minus theta one पता है। अच्छा, कितने लोगों को कोसाइन फॉर्मूला याद है ट्रायंगल के लिए? कोसाइन फॉर्मूला कितने लोगों को याद है? बोल पाओगे कोई? बोल नहीं पा रहे हो। आयुष याद है तुमको? आयुष राज, आयुष राज दो दो नाम से ज्वाइन किया है। आयुष, उज्जवल, अविनाश, अमन, पल्लवी, श्वेता।
बोलिए सर।
एंगल और साइड का रिलेशन जो था सर,
नहीं नहीं, कोसाइन फॉर्मूला याद है तुमको?
हाँ सर।
मतलब कौन सा फॉर्मूला?
कोसाइन, कोसाइन फॉर्मूला ही तुमको नहीं पता है कि कौन सा फॉर्मूला होता है।
वही ना, कॉस साइन सेक कोसेक।
तो ट्रायंगल के लिए जैसे देखो, वेट,
हाँ याद है, याद है, याद है। कॉस ए बराबर बी plus C square minus A square by two B C.
यस सर, याद आया। Cos A equal square plus C square minus ऐसे करके जो था वही ना सर।
हाँ देखिए, लेट से हल्ला नहीं, let say this one is a triangle.
हाँ याद है सर।
मैं थोड़ा सा बता देता हूं, मान लीजिए एक ट्रायंगल है ABC, A B C. A के सामने वाला साइड स्मॉल ए होता है, बी के सामने वाला side small B and this is small C.
लिखवाए हैं।
अगर मुझे इस थीटा को फाइंड आउट करना है, इस थीटा को फाइंड, अगर ये थीटा मुझे गिवन है तो मैं लिखता हूं कोसाइन फॉर्मूला से कि कॉस थीटा की वैल्यू जो होगी ए स्क्वायर यानी सी स्क्वायर, इस जो ये थीटा जिन दो साइड से मिला है उनके साइड उनके स्क्वायर का sum
Plus A squared.
plus A square minus इसके जस्ट अपोजिट वाला साइड जो है माइनस बी का square divided by two C into A.
B
यही होता था ना, कोसाइन Formula है।
yes sir.
ये क्या है? cosine
Yes sir.
Formula है, कोसाइन फॉर्मूला है। मैं उसी कोसाइन फॉर्मूला का यूज करता हूं। मैं क्या करता हूं, उसी कोसाइन फॉर्मूला का यूज करता हूं। तो मैं लिखूंगा by cosine formula, by cosine formula, formula I can say कि cos of theta two minus theta one, ये जो होगा ये क्या हो जाएगा, क्या ये किससे किससे मिलकर बन रहा है, R one square plus R two square minus, देखिए theta two minus theta one के जस्ट अपोजिट वाला साइड डी है तो माइनस डी का square divided by two R one R two. किसी को कोई समस्या बोलिए?
No sir.
नहीं ना। अब मैं यहाँ पे two R one R two को इस साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं, two times of R one R two cos of theta two minus theta one is equal to R one का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर। मुझे तो डी फाइंड आउट करना है, डी को लेफ्ट, लेफ्ट साइड में लेके चले आइए, तो मैं बोल सकता हूं कि डी का स्क्वायर जो होगा वो हो जाएगा R one square plus R two square minus, minus हो जाएगा minus two R one R two cos of theta two minus theta one. Therefore D की जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगा again under root R one square plus R two square minus two R one R two cos of theta two minus theta one. किसी को कोई समस्या नहीं ना? बोलिए।
सर ये तो वेक्टर का सिंपल सा एक फॉर्मूला है जो कि वेक्टर्स में बहुत।
हाँ, तो वेक्टर को मैग्नीट्यूड के फॉर्म में ले लोगे तो ऐसा ही आ जाएगा। सब कोरिलेटेड है भाई, यही कोरिलेशन तो एक दो साल में तुमको पता चलेगा कि घूम फिर के बात वहीं पे आ जाता है सब। ठीक है, तभी तो ये सिस्टम वैलिड है। ऐसा थोड़ी होता कि अगर यहाँ पे कुछ अलग आ जाएगा और वहां पे कुछ अलग आ जाएगा, नहीं आ सकता ऐसा। ठीक है, तो आज का क्लास यहीं पे रोकते हैं। इससे हम लोग अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं। इतना पढ़ के आइएगा, इसको अच्छे से पढ़ के आइएगा, और पढ़ने के बाद हम लोग, क्योंकि जितना अच्छा से कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में रहेगा उतने ही अच्छा यूटिलाइजेशन होगा। ध्यान दीजिए, ये बस बेसिक पार्ट है, क्वेश्चन इसी के आसपास रहेगा, आप कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर पा रहे हो कि नहीं। क्वेश्चन देखने में भले अलग लगेगा, क्वेश्चन अलग अलग देखने में लगेगा, बट आपका फॉर्मूला एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर है कि इसको ऐसे कर सकते हैं, इसको ऐसे। जैसे अभी ये पहले वाले क्वेश्चन में, जैसे ये हमने यहाँ पर कोऑर्डिनेट स्टैब्लिश किया, ये क्या था? कुछ नहीं था, बस आपने पीछे वाले अपने जो कॉन्सेप्ट है उसका यूज, यूज करके ही कोऑर्डिनेट आपने लिख दिया है। ठीक है, तो आज के क्लास में इतना ही। कॉन्सेप्ट को रिवाइज कीजिए और शाम को क्लास ले सकते हैं क्या हम लोग आज?
कितने बजे?
है सर।
बोलो। I think साढ़े छह से, साढ़े छह से आठ रख देते हैं।
चार बजे केमिस्ट्री है सात बजे रखिए ना सर सात से साढ़े आठ पौने नौ जो रख।
बोल तो रहे हैं साढ़े छह बजे से बोल रहे हैं,
तब फोन चार्ज नहीं लगाएंगे थोड़ा देर।
चार बजे से केमिस्ट्री कितने बजे तक चलेगा?
साढ़े पाँच कम से कम चलेगा।
साढ़े पांच, तब भी एक घंटे का टाइम, एक घंटे में फोन चार्ज नहीं होगा।
ठीक है रहने दीजिए।
साढ़े छह से स्टार्ट करते हैं, चाहे सात से आठ कर लेते हैं, डाउट के लिए एक घंटा सही है। सात से आउट, सात से आठ कर लेते हैं, ठीक है।
आठ नौ जो हो जाए उधर उधर कोई दिक्कत है नौ बजे नहीं दीजिए।
तो आज जो जीपी का भेजो, जीपी वाला डिस्कशन होगा, ठीक है ना।
जीपी वाला। हम
चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone.
जाते हैं हम जीपी वाला बने।
Bye sir.
Bye sir.